हेलो फ्रेंड्स वेलकम अन्मा यूटूब चेनल स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चेनल विश्व कर्मा विशाल 509 में आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुप्रिम कोर्ट ओफ इंडिया में वेकेंसी आयोई है उसके बारे में तो दोस्तों सुप्रिम कोर ओफ इंडिया में वेकेंसी आयोई है 210 पोस्तों पर और ये जो वेकेंसी है ये वेकेंसी है जूनियर कोर्ट असिस्टेंट की ये जो पोस्त है ये ग्रूप B की पोस्त है और इसमें जो आपको सेलेरी मिलेगी वो लेवल 6 पे मेट्रिक्स की आपको सेलेरी मिलेगी और इसम आपकी इसमें सेलेरी रहने वाली है, पोश्टे अगर टोटल हम देखें तो 210 पोश्टे हैं, और पोश्ट का नाम अगर हम यहाँ पर देखें तो जूनियर कोट असिस्टेंट की पोश्ट है, इसके बाद इसके आगे हम यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, तो इसके बाद ग्रेजुएशन के साथ में आपकी जो टाइपिंग स्पीड है, वो इंग्लिश में 35 वर्ड प्रती मिनट होनी चाहिए, और कम्प्यूटर चलाने का आपको नोलेज होना चाहिए, इसके बाद एज लिमिट की हम यहाँ पर बात करते हैं, तो 18 साल से लेकर 30 साल तक अगर आपकी एज है, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, और बाकी का जो रिलेक्सेशन है, वो गवर्मेंट के रूल के इसाब से इसमें लागू होगा, इसके बाद यहाँ पर इग्जामिनेशन की स्कीम हम यहाँ पर देखते हैं, तो यहाँ पर लिखा गया है कि the eligible candidates will have to appear in the test in the following subject, तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा गया है objective type question paper होगा, जो की 100 question का objective type question paper होगा, जिसमें लिखा गया है कि 50 English से question आएंगे, 25 general aptitude के आएंगे और 25 general knowledge के आएंगे, और इसके बाद next objective type computer knowledge का होगा, जिसमें की 25 question रहेंगे, यह जो है, यह दोनों चीजें यहा पर 2 घंटे की रहेगी, और negative marking यहाँ पर 1 by 4 रहेगी, इसके बाद next यहाँ पर आप देखेंगे कि typing test होगा, जो की computer पर होगा, और आपको 35 word प्रती मिनट की speed से typing करनी है, और 10 minute आपको typing करवाई जाएगी, यह दोनों चीजें complete होने के बाद, प्रेंट से हाँ पर descriptive type आपका जो है paper होने वाला है, तो यह वाला जो होगा, यह दो घंटे का होगा, जिसमें की आपको comparison, passage या फिर आपको essay writing करना होगा, इसके बाद यहाँ पर लिखा गया है कि typing test on computer will be conduct on the same date and place of objective type written test, तो यहाँ पर जो आपका typing test है, वो उसी दिन होगा, जिस दिन आपका objective type का जो paper है, वो होने वाला है, इसके बाद यहाँ पर application piece की हम बात करें, तो यहाँ पर 500 रुपे आपकी यहाँ पर piece लगने वाली है, जो कि general और OBC category के लिए रहेगी, और 2500 रुपे यहाँ पर SCST और X-Service Man के लिए रहेंगे, इसके बाद last date की हम बात करें, तो यहाँ पर 10 July 2022 इसकी last date र पर इस notification को download करके देख सकते हैं, तो इस तरह से friends आपको समझ में आ गया होगा, कि क्या सारी जानकारी इसके बारे में है, और उससे जादा जानकारी के लिए आप इसकी website को विजिट कर लिजिए, और बाकी की जानकारी आपको उसमें अच्छे से समझ आ जाएगी, मिलते है friends, next video में, तब तक के लिए, बाए